बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं माई ज्योतिश और मैं हूँ आपके साथ शोबित मिश्र मित्रो देव गुरु ब्रहस्पती 20 जुन रभीवार से कुम्ब राशी में वक्रिये होंगे कुम्ब राशी में गुरु 14 सितंबर 2021 तक वक्रिये रहेंगे इसके बाद गुरु मारगी होते हुए पुना मकर में प्रवेश कर जाएंगे गुरु के इस परिवर्दन का सारवादिक असर कुम्ब राशी पर पड़ेगा इसका विशेश प्रभाव ब्रशब और मित्र राशी पर भी होगा आईए देखते हैं इसका बारा राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा मेश राशी गुरु का यह परिवर्दन आपकी राशी के आया भाव में होगा आपको सफलता के लिए प्रत्न करना होगा सेहत का ध्यान रखना होगा धन हानी के योग है ब्रशब राशी गुरु आपके दस्मे भाव कर्म भाव में रहेंगे इस समय नया कारे शुरू ना करें और वाद विवास से बचें मिथन राशी इस समय गुरु आपकी राशी में नौमे भाव यानी भागे भाव में रहेंगे सफलता के लिए प्रत्ने करना होगा सिहत का भी ध्यान रखना होगा धैरे से काम लें करकर राशी रोकों से बचने का प्रयास करें सिहत में ला परवाही बिल्कुल भी न बढ़तें अपने क्रूज पर नियंतर्ण रखें सिंग राशी दामपत्य जीवन में कस्ट होगा अनावश्यक बाद विवास से बचें कन्य राशी सिहत का ध्यान रखें शत्तु पराजित होगे परिश्रम अधिक करना होगा तुला राशी अनावश्यक धन का वे होगा मानतिक तनाव होगा साबधानी बरतें परिश्रक राशी निर्णे सो समझ कर लें किसी कभी अपमान ना करें धार्मिक कार में सहो करें धन लाप के योग हैं धनु राशी साहस और आत्म विश्वाश में ब्रिद्धी होगी रिष्टों में मन मिटाओ संभव है मकर धन के मामलों में साबधानी बरतें वाणी की मधरता बनाए रखें किसी से बुरा नहीं बोलें गलत अंगर से बचें वाणी दोस्ट से बचें वाहन प्रियोग में साबधानी बरतें मता पिता के चरन इस पर शकरें कुम्ब राशी आपकी राशी में ही गुरु वक्री हो रहे हैं इसलिए विशेश ध्यान रखें पेट की समस्या हो सकती है स्याहत का ध्यान रखें आपको धोका भी मिल सकता है अपने गुरु की सेवा करें किसी का भी आनारदर ना करें मीन राशी सिक्षा से जोड़े कार्वें में सबलता मिलेगी विद्यारतियों को लाब होगा अहंकार से दूर रहे इस समय ना किसी से करज लें और ना ही किसी को करज दें अब कुछ उपाय बता रहा हूं जिनको एदिय आप करते हैं तो गुरु के जो भी अशुप रभाव हैं उससे आप बच सकते हैं नित्य पानी में हल्दी डाल कर असनान करें किसी बुजुर्ग ब्राम्मण की सेवा करें गुरुबार का ब्रत यदि रख सकते हैं तो रख लें भगवान विश्णु के नित्य दर्शन करें पीले चंदर और केसर का तिलग अपने ललाट पर करें केले के व्रख्ष की नित्य पूजा करें मंदिर में पीली मिठाई का भोग लगाएं और मंदिर में चैने की डाल का दान करें यदि यह उपाय आप करते हैं तो गुरू के अशुक प्रभावों से काफी हद तक आप बस सकते हैं आज के लिए बस इतना ही मुझे आग्या दीजिए भगवति आप सब पर अपनी दया अपनी कप्या बनाए रखें नमस्कार धन्यवाद